नॉर्थ ईस्ट दिल्ली में एक चौंकाने वाला मामला सामने आया है, जिसमें एक 17 साल की रेप पीड़िता ने आरोपी की मां को गोली मार दी। सूचना मिलने पर मौके पर पहुंची पुलिस ने घायल महिला को अस्पताल में भर्ती कराया, जहां उसकी हालत अभी खतरे से बाहर बताई जा रही है। वहीं पुलिस ने महिला की शिकायत पर लड़की को हिरासत में लेकर आगे की कार्रवाई शुरू कर दी है। बता दें, मामला उत्तरी घोंडा स्थित सुभाष मोहल्ले का है, जहां थाना भजनपुरा पुलिस को सूचना मिली कि एक लड़की ने महिला को गोली मार दी है। तुरंत एसएचओ भजनपुरा अपनी टीम के साथ मौके पर पहुंचे और घायल महिला को देखा, जिसका नाम खुर्शीदा पत्नी इदरिस निवासी गली नंबर 20 उत्तरी घोंडा दिल्ली है। घायल महिला की उम्र लगभग 50 साल है। पुलिस के मुताबिक पूछताछ करने पर पता चला कि खुर्शीदा अपने पते पर किराना दुकान चलाती है। उसने पुलिस को बताया कि करीब 16-17 साल की एक लड़की दुकान पर आई और पिस्टल से उसे गोली मार दी। प्राथमिक जांच में पता चला कि कथित लड़की ने वर्ष 2021 में खुर्शीदा के बेटे के खिलाफ आईपीसी की धारा 328, 376 और चार पाक्सो एक्ट के तहत मामला दर्ज कराया था। पुलिस ने बताया कि कथित लड़की को पकड़ लिया गया है और अपराध में इस्तेमाल किया गया हथियार भी बरामद कर लिया गया है। महिला को प्राथमिक उपचार के बाद जीटीबी अस्पताल में भर्ती कराया, जहां उसकी हालत खतरे से बाहर है। मामले में आगे कार्रवाई की जा रही है। बड़ा सवाल ये उठता है कि आखिर 16 साल की लड़की पर पिस्टल कहां से आई। ऐसे ही तमाम जानकारी के लिए बने रहिए inkhabar के साथ।
inkhabar चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन।